हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Pariksha Plan में। तो चलिए आज की EVS की क्लास को शुरू करते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। तो पाठ पाँच पढ़ेंगे, बीज बीज बीज। तो चलिए बीजों के बारे में पढ़ेंगे आज। लिखा है, गोपाल की मौसी का परिवार छुट्टियाँ बिताने अगले दिन घर आने वाला था। तरह तरह का खाना बनेगा और सब बच्चे खूब खेलेंगे। यह सोचकर गोपाल बहुत खुश था। इतने में माँ ने आवाज़ लगाई, गोपाल, रात में दो कटोरी चने याद से भिगो देना। माँ को बुआ के घर जाना था और वे सुबह लौटने। गोपाल ने रात में चने भिगोते हुए सोचा, माँ ने बस दो कटोरी चने कहा, वह भी आठ लोगों के लिए, ये तो बहुत कम पड़ जाएँगे। इसलिए उसने चार कटोरी चने भिगो दिए। सुबह माँ वापस आई तो गोपाल को बुलाया और कहा, इतने सारे चने क्यों भिगो दिए? देखो ये तो बर्तन से बाहर आ गए। इस चित्र में भी आप देख सकते हैं चने कटोरे से बाहर आ गए हैं। आगे लिखा है, गोपाल सोच में पड़ गया, यह कैसे हुआ? माँ ने कहा, चलो अच्छा नहीं हुआ, तुमने इतने चने भिगो दिए, अब मैं आधे चने अंकुरित करके बुआ के लिए भिजवा दूँगी। डॉक्टर ने बुआ को अंकुरित खाने, खाना खाने की सलाह दी। माँ ने अंकुरित करने के लिए भीगे हुए चने एक गीले कपड़े में लपेटकर तो चने के अलावा साबुत मूंग को भी भिगोकर फिर गीले कपड़े में लपेटकर अंकुरित किया जाता है। इसके अलावा और भी अनाज हैं जिनको इसी प्रकार से अंकुरित किया जाता है खाने के लिए। कितना, किसका पौधा कितना बड़ा? एक गमला या चौड़े मुंह वाला डिब्बा लो, इसके नीचे छोटा सा छेद करके मिट्टी भरो। किसी एक किस्म के चार पांच बीज मिट्टी में दबा दो। कक्षा में सभी बच्चे अलग अलग किस्म के बीज बोएं, जैसे सरसों, मेथी दाना, तिल, धनिया। तो ये बीज हैं अलग अलग प्रकार के, तो इनके पौधे की लंबाई भी अलग अलग प्रकार की होती है। कोई छोटा होता है, कोई बड़ा होता है, ऐसे ही पौधे भिन्न भिन्न प्रकार के होते हैं। पत्तियों की बनावट में भी भिन्नता होती है, जैसे सरसों की पत्ती अलग तरीके की होती है, मेथी की अलग तरीके की होती है, धनिया की पत्ती भी अलग तरीके की होती है, एक जैसी नहीं होती।
शिकारी पौधे, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और इससे प्रश्न पूछा जाता है और कई बार पूछा भी गया है। और चलिए पढ़ लेते हैं इसके बारे में। लिखा है, कुछ ऐसे पौधे भी होते हैं जो चूहों, मेढकों, कीड़े मकोड़ों और छोटे जीवों का शिकार करते हैं। इनमें निपेंथिस सबसे ज़्यादा मशहूर है। यह ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत के मेघालय राज्य में पाया जाता है। यानी अपने देश भारत में ये मेघालय राज्य में पाया जाता है। इसका आकार लंबे घड़े जैसा होता है, जिसके ऊपर पत्ती का ढक्कन लगा होता है। घड़े से खास खुशबू निकलती है, जिसकी वजह से कीड़े खिंचे चले आते हैं। पौधे के ऊपर पहुंचते ही कीड़े अंदर फंस जाते हैं और बाहर नहीं निकल पाते। देखा, ये पौधे भी शिकार करते हैं और वह भी कितनी चतुराई से। इस चित्र में आप देख सकते हैं, ये कीड़े जो है ऐसे इनके पास आते हैं क्योंकि इसमें एक खुशबू आती है घड़े के, घड़े से। ये घड़े जैसा इसका मुख है और इसमें ये फंस जाते हैं। घुमक्कड़ बीज लिखा है, पौधे अपनी सारी जिंदगी एक ही जगह खड़े रहते हैं। ये चलते नहीं, लेकिन इनके बीज बड़े ही घुमक्कड़ होते हैं। पौधों के बीज बहुत दूर दूर तक जाते हैं। तो बीज एक स्थान से दूसरे स्थान कैसे पहुंच जाते हैं? हवा की मदद से उड़ पाते हैं ये और एक एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंच जाते हैं। यहाँ पे क्या लिखा है, चित्र दो को ध्यान से देखो। इस वाले चित्र को, इस चित्र में ये वाले बीज छपे हुए हैं, इस वाले चित्र की बात हो रही है। लिखा है, या यह बीज हवा में तो उड़ नहीं पाता, यह जानवरों की खाल और हमारे कपड़ों में अटक जाता है। है ना मुफ्त में सैर। इन बीजों को देखकर तुम्हारे मन में क्या कुछ नया आइडिया आया? ये कपड़ों से चिपक जाते हैं या जानवरों की खाल में चिपक जाते हैं और एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं। पढ़ो स्विट्जरलैंड में वेलक्रो का आइडिया कैसे आया। तो चलिए पढ़ते हैं। लिखा है, यह घटना 1948 की है। एक दिन जॉर्ज मेस्ट्रल अपने कुत्ते के साथ सैर से लौटे। उन्होंने पाया कि उन दोनों पर बीज चिपके हैं। इन बीजों को अपने कपड़ों पर चिपका कर देखकर चिपका देखकर वे हैरान रह गए। झट माइक्रोस्कोप निकाला बीजों को बारीकी से देखने के लिए। बीजों में छोटे छोटे हुक थे।
इनकी मदद से बीज कपड़े के रेशों पर अटक गए थे। यह देखकर मेस्ट्रल को आइडिया आया वेलक्रो बनाने का। वेलक्रो से दोनों सतह चिपक जाती हैं और खुलने पर चर चर की आवाज़ होती है। तुमने बस्ते, कपड़े, जूते, पट्टे आदि में इसका इस्तेमाल देखा होगा। है ना मज़ेदार किस्सा प्रकृति से प्रेरणा लेने का। जैसे कि सैंडल में ये लगा होता है वेलक्रो, बैग में लगा होता है और बहुत सारी चीज़ों में इसका उपयोग होता है। अब लिखा है कौन कहाँ से आए जी। बीजों को बिखराने वाली सूची में क्या तुमने हमें यानी इंसानों को शामिल किया है? हाँ, हम भी बीजों को यहाँ से वहाँ पहुँचाते हैं, अनजाने में और जानबूझकर भी। कोई पौधा खूबसूरत लगे या कोई पौधा दवाई में उपयोगी हो तो हम उसके बीज अपने बगीचे में उगाने के लिए ले आते हैं। ये पौधे बड़े होते हैं और दूर दूर तक बिखर जाते हैं। कई सालों बाद तो लोगों को यह याद ही नहीं रहता कि ये पौधे हमेशा से यहाँ नहीं उगते थे, ये तो कहीं और से आए हैं। पता है मिर्ची हमारे यहाँ कहाँ से आई है? इसे पुर्तगाल देश के व्यापारी दक्षिण अमेरिका से भारत लाए थे। अब यह सारे भारत में उगाई जाती है। तो मिर्ची कहाँ से आई अपने देश भारत में? पुर्तगाल देश के व्यापारी थे, इसे दक्षिण अमेरिका से लाए थे और अब ये यहाँ पर ही उगाई जाती है। जानना चाहते हो कौन कहाँ से आया है? इस कविता में पढ़ो। तो ये कविता बहुत महत्वपूर्ण है और इससे एक या दो प्रश्न हमेशा ही पूछा जाता है। पूछ लिया जाएगा कि मिर्ची अपने देश भारत में कहाँ से आई है या आलू कहाँ से आया है। तो इस कविता में सब कुछ लिखा है, तो चलिए पढ़ लेते हैं। लिखा है, आलू मिर्ची चाय जी, कौन कहाँ से आए जी, सात समुंदर पार से, दुनिया के बाजार से, व्यापार से, उपहार से, जंग लड़ाई मार से, हर रास्ते से आए जी, आलू मिर्ची चाय जी। दक्षिण अमेरिकी मिर्ची रानी, मसालों की है पटरानी। तो मिर्ची आई है दक्षिण अमेरिका से, ये याद रखना है। आगे लिखा है, मूंगफली आलू अमरूद, धूम मचाते करते उछल कूद, साथ टमाटर आए जी, आलू मिर्ची चाय जी। भिंडी है अफ्रीका की, भूरी भूरी कॉफी बीन, यानी भिंडी और कॉफी ये अफ्रीका से आई है।
नक्शे में यूरोप किधर, वहीं से आए गोभी मटर। अब गोभी और मटर यूरोप से आया है। आगे लिखा है, चाय असम की बाई जी, आलू मिर्ची चाय जी। चले चीन से सोयाबीन, पहुंची अमेरिका बजाती गई। घूम घाम लौटी अपने देश, उसमें है गुण कई विशेष। यानी कि सोयाबीन जो है वह चीन से आई है, लेकिन चीन से पहुंची अमेरिका में और अमेरिका से अपने देश भारत में। आगे लिखा है, रोम जमा कर आई जी, आलू मिर्ची चाय जी। बैगन मूली सेम करेला आम संतरा बेर और केला, पालक परवल टिंडा मेथी, है भाई बहन ये सब देसी। भारत की पैदाइश जी, कौन कहाँ से आए जी, आलू मिर्ची चाय जी। तो अपने देश भारत की पैदाइश कौन कौन से हैं? बैंगन, मूली, सेम, करेला, आम, संतरा, बेर, केला, पालक, परवल, टिंडा, मेथी, ये सभी अपने देश भारत में ही पैदा हुए हैं, ये कहीं बाहर से नहीं आए हैं। तो आज का लेसन बहुत ही अच्छा था। तो आज का लेसन बहुत ही अच्छा था। आज के लेसन में बीजों के बारे में जाना, कीट मच्छी पौधे के बारे में जाना और सब्जियां अपने देश भारत में किस किस देशों से आई है इन सब के बारे में जाना। तो आज का ये लेसन यहीं पर समाप्त होता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।